हेलो फ्रेंड्स, तो आज मैं आपके साथ में शेयर करूंगी सुपर टेस्टी सुपर डिलीशियस gosht ke achar की recipe, जिसे हम बनाएंगे दो किलो की क्वांटिटी में। जिसका भी gosht ka achar ख़राब हो जाता है फ्रिज से बाहर रखते टाइम, या जो है तो परफेक्ट मसाले नहीं बनते, या जो गोश्त की बोटी है जो एकदम सुकड़ जाती है, टेस्टी नहीं बनती, तो वो ये रेसिपी को पूरा फुल से वॉच कीजिए, क्योंकि हम फ्रिज से बाहर एक से दो महीने इस gosht ke achar को रख सकते हैं, ये बिल्कुल भी ख़राब नहीं होगा। और जो गोश्त की बोटी है वो भी सुकड़ेंगी नहीं, बहुत ही ज़्यादा मज़ेदार, टेस्टी और बहुत ही डिलीशियस बनकर रेडी होंगी। तो अगर आपको रेसिपी पसंद आए तो मेरी रिक्वेस्ट है ज़रूर से मेरे चैनल को जो है तो लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा, सब्सक्राइब कीजिएगा। तो gosht ka achar बनाने के लिए सबसे पहले हमें दो किलो मटन लेना है। देखिए इस तरीके का मटन लिया हमने बोनलेस पीसेस में, इसे हमने पहले वॉश कर लिया है। वॉश करने के बाद में देखिए इस तरीके के छोटे-छोटे पीसेस कर लिए। Gosht ka achar जब भी बनाते हैं तो बड़े-बड़े पीसेस का नहीं बनाया जाता, एकदम छोटे-छोटे पीसेस का बनाते हैं। तो आप अगर दो किलो की क्वांटिटी में ना बनाना हो तो आप वन के जी की क्वांटिटी में भी बना सकते हो। तो देखिए हमने दो किलो गोश्त को अच्छी तरीके से धो लिया, छोटे-छोटे टुकड़ों में काट लिया और निथार लिया। पानी नहीं रहना चाहिए इसमें। डायरेक्ट इसे कुकर में ले लेंगे और अब इसमें हाफ टी स्पून जो है तो नमक डालेंगे। नमक अभी हमें एकदम कम डालना है। इसमें थोड़ी सी हल्दी पाउडर डालेंगे और इसे अच्छे तरीके से मिक्स करेंगे। तो बिना पानी के हमें हमने जो है तो इस मटन को, हल्दी को और नमक को मिक्स करना है, क्योंकि हमने मटन को जो है तो भिगो के रखा था तो मटन काफ़ी मॉइस्चर एब्जॉर्ब कर लेता है। अब इसे कुकर का ढक्कन ढक देंगे और इसे सिर्फ दो सीटी लेंगे। दो सीटी से तीसरी सीटी हमें लेना नहीं, अधर कच्चा ही इसे हमें पकाना है, लगभग फिफ्टी टू सिक्सटी परसेंट। अब इसका मसाला देख लीजिए। मसाले में हमने देखिए इस तरीके की राई डाल ली है, यानी मस्टर्ड सीड होता है ना, तो उसकी दाल आती है बिना छिलके की, तो ये लेंगे फोर टेबल स्पून। पच्चीस से तीस ग्राम जो है तो धनिया लेंगे, एक चम्मच जो है तो राई लेंगे जो साबुत होती है, एक चम्मच मेथी लेंगे, आधी चम्मच कलौंजी लेंगे, टू टेबल स्पून जो है तो ज़ीरा, टू टेबल स्पून सौंफ लेंगे, वन टीस्पून जो है तो ब्लैक पेपर और लौंग लेंगे, यानी आधा टीस्पून ब्लैक पेपर, आधा टीस्पून लौंग लेना है। और ये सारे मसाले देखिए हमने इस तरह से ले लिया है। ये दो किलो gosht ke achar में जो है तो मसाले जाएंगे। अगर आपको वन के जी gosht ka achar बनाना है तो मसाला जो है तो आधा कर लेना है। इसे हल्का रोस्ट करेंगे, लेकिन फुल फ्लेम पर नहीं करेंगे, क्योंकि अगर फ्लेम फुल रखेंगे तो जो मस्टर्ड की जो दाल होती है ना तो बहुत बारीक होती है, तो वो जल जाएंगी और फिर हमारे अचार का जो है टेस्ट बिगड़ जाएगा। तो देखिए इसे हल्के आंच से सिक लेना है हमें इस तरह से, थोड़ा सा क्रिस्पी होना चाहिए और थोड़ी सी इसमें खुशबू आना चाहिए, इतनी देर हमें सिक लेना है। देखिए इस तरह से।
और सीखने के बाद जो है तो इसे हम क्या करेंगे, थोड़ा सा ठंडा होने देंगे, ठंडा होने के लिए साइड में रख देंगे। जब तक ये ठंडा होता है हम गोश्त देख लेंगे। तो देखिए हमने यहाँ पर गोश्त जो है तो बॉईल हो चुका था, दो से तीन सीटी हमने ले ली थी। अब इसमें ज़्यादा वाटर नहीं है, देखिए इस तरह से। और अगर आपके पास के गोश्त में थोड़ा सा वाटर रह जाए तो पहले हमें सुखा लेना है, सुखा के गोश्त को ठंडा कर लेना है। तो देखिए हमने इस तरह से फ्रिज में रख दिया था एक से दो घंटे ठंडा होने के लिए। अब डायरेक्ट जो है जितना हमें मटन के जो गोश्त के अचार के लिए ऑयल लगता है उतना हम एक कढ़ाई में लेंगे और गैस में रख देंगे। तो हमने 700 ग्राम ऑयल लिया है। जो पीनट का ऑयल होता है ना उसकी बहुत ही अच्छी खुशबू आती है, तो अगर आप वो लेंगे तो हमारा अचार और भी अच्छा बनेगा। तो दो किलो गोश्त के अचार में हमने 600 से 700 ग्राम ऑयल यूज़ करना है। जितना हमें यूज़ करना है उतना पहले अच्छा गर्म होने देना है और गरम गरम तेल में जो है तो ये मटन डाल के फ्राई करना है। अगर आप ठंडे तेल में फ्राई करोगे तो मटन पूरा ऑयल एब्जॉर्ब कर लेगा और टेस्ट नहीं आएगा इसका। इस बात का ज़रूर ख्याल रखिएगा। तो कोई कहता है ना कि हमारी जो बोटियाँ हैं तो सुकड़ जाती है, तो इसी वजह से सुकड़ जाती है कि हम बहुत देर ठंडे ऑयल में ये बोटियाँ डाल के फ्राई करते हैं ना तो वो बहुत देर पक जाती है तो सुकड़ जाती है। तो ये हमें जो फुल फ्लेम पर जो हम ऑयल रखेंगे, गरम गरम ऑयल में जाएँगे ना तो ऊपर से क्रिस्पी बोटी होंगी और अंदर से जूसी रहेंगी। तो ये एक बहुत ही इंपॉर्टेंट टिप्स है, इसे आप याद रखिएगा। अब इस तरह से जितना भी हमारा मटन है तो हम फ्राई कर लेंगे। देखिए सेकंड बैच भी है तो ये हम डाल देंगे। अब दो किलो मटन है तो कितना सा हुआ, लेकिन अचार काफ़ी ज़्यादा क्वांटिटी में हमारा बनकर रेडी होगा। अब देखिए हमारा मटन को हमने फ्राई कर लिया। अब इस ऑयल को पहले ठंडा करना है। ठंडा इतना करना है मतलब थोड़ा सा गर्म रहे, बाकी पूरी तरह से ठंडा कर लेना है। अगर हम गरम गरम ऑयल में ये सारे स्पाइसेस डालेंगे तो हमारा ऑयल जो है तो जो स्पाइसेस जल जाएँगे। तो इसमें राई दाल जो है तो हमने बिना छिलके के लिए two table spoon half tea spoon साबुत मस्टर्ड लिया है, वन टीस्पून साबुत जीरा लिया है, पंद्रह से बीस लाल मिर्च लिए है और कड़ी पत्ता लिए। तो इसे थोड़ा सा हल्के गरम तेल में हमें डालना है। देखिए इस तरह से अगर हम गरम गरम तेल में डालेंगे ना तो फिर हमारी मिर्ची जो है तो बहुत ज़्यादा जल जाएँगी। अब इसी में डाल देंगे हमारा जो मटन है वो। अब इसमें जो मसाले डालने के वो भी हम डाल देंगे। जो हमने अभी पीस कर रखा है ना मसाला, वो भी हम इसमें डाल देंगे। देखिए इस तरह से। इसमें एक इम्पॉर्टेंट इंग्रेडिएंट है, मैं आपको आगे बताती हूँ कि हमें ऐसी क्या चीज़ डालना है जो ये बाहर रहने के बाद भी, भी अचार ख़राब ना हो। इसमें कश्मीरी लाल मिर्च डालेंगे टू टेबल स्पून, जिससे जो है तो हमारा कलर बहुत अच्छा है। थोड़ी सी हल्दी पाउडर डालेंगे। अब इसमें नमक डालेंगे। अब इस टाइम पे थोड़ा ज़्यादा हम नमक डालेंगे, लगभग वन से टू टेबल स्पून, ताकि अचार जल्दी ख़राब भी ना हो। और अचार में जो है तो हम जब खटास डालेंगे तो टेस्ट बैलेंस हो जाए। अब इन दोनों चीज़ों को अच्छी तरह से हमने मिक्स करना है। देखिए इस तरह से जो है तो मिक्स करना है।
मिक्स करने के बाद में एक दिन जो है तो एक घंटा हम इसी तरीके से इसी में रहने देंगे और एक घंटे के बाद में मैं आपको आगे बताती हूँ वीडियो में क्या करना है। तो बस एक घंटा इसी तरीके से हम छोड़ देंगे। अब यहाँ पर जो है तो हमारा एक घंटा हो चुका था, अब हम दूसरे बोल में ट्रांसफ़र कर लेंगे। अब देखिए इसका कलर कितना अच्छा लग रहा है। जैसे जैसे इसका मसाला मुड़ते जाएगा वैसे वैसे इसकी जो बोटियां हैं वो टेस्टी होते जाएंगी। तो देखिए अब इसमें हम डालेंगे मेन इंग्रेडिएंट्स। तो आधा कप भरकर जो है तो हम इसमें सिरका डालेंगे। अगर आपके पास में नींबू हो 10 से 15 तो 10 से 15 नींबू का जूस निकाल लें और आधा कप भर के डाल लें। अगर नींबू ना हो तो हम जो विनेगर जिसे कहते हैं हम वो भी इस्तेमाल कर सकते हैं। तो देखिए इस तरह से ये हम डाल देंगे। अब इसे अच्छी तरह से मिक्स करेंगे। अब इसे मिक्स करने के बाद में देखिए एक दिन इसी तरीके से ढककर इसे रख देंगे और एक दिन के बाद में कोई भी एयर टाइट कंटेनर में हम इसे भर लेंगे और रख देंगे। तो ये जो अचार है तो एक महीने तक के तो आपके यहाँ बगैर फ्रिज का भी बाहर रह सकता है, लेकिन एक से डेढ़ महीने के बाद में हमें फ्रिज में रखना पड़ेगा। तो अगर आपको रेसिपी पसंद है तो लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और सब्सक्राइब कीजिए।